सो नमस्कार दोस्तों, Technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों, यदि आप भी चाहते हैं कि आप अपने mobile में फास्ट मोड एक्टिवेट कर पाए चार्जिंग के लिए, तो इस वीडियो को थोड़ा ध्यान से देखना, क्योंकि दोस्तों यदि आपके mobile में फास्ट मोड एक्टिवेट होगा तो आपके mobile की बैटरी बहुत ही ज़्यादा जल्दी चार्ज होने वाली है, पहले से ज़्यादा। ओके, बात करूँ तो दोस्तों मैं अपने नॉर्मल mobile की, तो मैं अपने mobile के फास्ट मोड को ओपन करने के बाद अपने mobile की बैटरी को केवल और केवल बीस से तीस या पैंतीस मिनट के बीच में full charge कर लेता हूँ। ओके, तो आप ये काम कैसे कर पाएंगे, और यदि आपके mobile में फास्ट मोड सेटिंग ना भी हो तो उसके लिए भी आपको एक ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपके mobile में फास्ट मोड सेटिंग जो है आ जाए। ओके, तो आपको ये कैसे कैसे इनेबल करनी है, कैसे कैसे सेट करनी है आपको अपने mobile में, सभी के mobile में मिलेगी वैसे ज़्यादातर। ओके, तो चलिए वीडियो को जानते हैं, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब दोस्तों वीडियो को ध्यान से देखना है, एक प्यारा सा कमेंट करना है, very nice battery fast mode trick, और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को जरूर दबा लेना, क्योंकि दोस्तों आपने, आप सभी लोगों ने घंटे के बटन को दबा ही नहीं रखा है और फिर आप बोलते हो कि आप वीडियो नहीं बनाते हो, तो भाई मेरी एक एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा यदि आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन वहाँ पे रहता है ना उसको प्रेस करके रखेंगे, तो जैसे मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा और वो नई वीडियो आप देख पाएंगे। ओके, हर रोज मैं एक या फिर दो नई वीडियो बना रहा हूँ जिसमें आपको अभी ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ mobile की जो दोस्तों कोई भी नहीं दे रहा होगा। ओके, तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है, मैं कभी नहीं कहता हूँ आपको ये काम करने के लिए कि सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए, लेकिन कभी कभी बीच में कह देता हूँ जिससे कि आपके भी जो है याद आ जाए। अब चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप अपने mobile की बैटरी को चार्ज करने के लिए ओके अपने mobile में फास्ट मोड चार्जिंग कैसे एक्टिवेट करेंगे जिससे कि आपके mobile की बैटरी जल्दी चार्ज हो जाए। और जिनके mobile में ये सेटिंग नहीं होगी उनको लास्ट में एक ट्रिक बताऊंगा जिससे वो भी अपने mobile में इस सेटिंग को एक्टिवेट जो है कर पाएंगे। तो चलिए जानते हैं। और सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, अपने mobile की सेटिंग में जाना है। ओके, सेटिंग में जाने के बाद सभी mobile में एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर डिवाइस केयर के नाम से, या फिर यहाँ पर मिलेगा जो है डिवाइस मेंटेनेंस, ओके, या फिर जो है मोबाइल मेंटेनेंस, इसके नाम से एक ऑप्शन मिल जाता है। ओके, यहाँ पर चले जाएंगे आप। यहाँ पर ऑप्शन में जाने के बाद इस तरीके से ओपन खुलेगा, ऑप्शन खुल जाएगा, या फिर यहाँ पर नीचे की साइड ऑप्शन मिल जाएंगे आपको। यहाँ पर कुल मिला के ऑप्शन मिलेगा आपको बैटरी के नाम से, बैटरी वाले ऑप्शन पर आप चले जाएंगे। और यहाँ पर इस ऑप्शन पर जाने के बाद अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा पावर मोड। यहाँ पर आपको दो तीन सेटिंग करनी है। यहाँ पर पावर मोड वाले ऑप्शन में जाएंगे और दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। पहला ऑप्शन है ऑप्टिमाइज, सेकंड है मीडियम पावर सेविंग और थर्ड है मैक्सिमम पावर सेविंग। ओके, तो यहाँ पर इन सभी जो ये सेटिंग है इनका मतलब तो आप जानते ही होंगे। यदि आपको अपने mobile की बैटरी को बूस्ट करना है यानी कि ज़्यादा दिन तक चलाना है तो आप जो है उसको मीडियम पावर सेविंग भी कर सकते हो, मैक्सिमम पावर सेविंग भी कर सकते हो। लेकिन इनसे करने से क्या होगा, आपके mobile के कुछ फीचर है वो बंद हो जाते हैं जिसकी वजह से जो आपके mobile की बैटरी ज़्यादा चल जाती है। लेकिन आपको mobile की बैटरी Fast charge करनी है, फास्ट मोड एक्टिवेट करना है, तो यहाँ पर ये सेटिंग मिलेगी नीचे अडेप्टिव पावर सेविंग, इसको यहाँ से ऑन करेंगे आप। ओके, इसके बाद जाएंगे यहाँ से बैक।
और बैक जाने के बाद यहाँ पर एक सेटिंग मिल जाएगी अब चार्जिंग के नाम से, तो चार्जिंग वाली सेटिंग पर जाएंगे आप, ओके। और यहाँ पर अब आपको क्या करना है दोस्तों, इस सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देना है। ये ज़्यादा ये जो है यहाँ से बंद नहीं रखनी है आपको, ये यहाँ से इसको ऑन कर देना है। अब फास्ट चार्जिंग ऑन हो चुकी है आपकी mobile की, ओके। अब दोस्तों क्या होगा, जब भी आप अपने mobile को चार्ज करेंगे तो आपका mobile जो है पहले से ज़्यादा Fast charge होगा। अब जिनके mobile में ये सेटिंग नहीं है उनको क्या करना है दोस्तों, ध्यान से देखना है। आपको चले जाना है प्ले स्टोर में, और दोस्तों प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ से ये एप्लीकेशन download कर लेनी कर लेना है जिसका नाम है super fast charging, okay, charge master 2020। इसको download करने के बाद ओपन करेंगे और जब आप इसको पहली बार ओपन करेंगे तो कुछ परमिशन मांग सकते हैं आपसे, उसको अलाउ कर देना, ओके। और फाइनली आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपने जो है फास्ट मोड एक्टिवेट करने के लिए अपने mobile को इस तरीके से यहाँ से चार्जिंग पे लगाना है, ओके। और चार्जिंग पे लगाने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे स्टार्ट आ गया लिखा हुआ, ओके। यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक कर देना है और आपने स्टार्ट पर क्लिक किया, अब ये इस तरीके से जो है जो आपके mobile के बैकग्राउंड के प्रोसेसिंग है उसको रोक देगा, ओके। और आपके mobile का जो फास्ट मोड है उसको एक्टिवेट जो है कर देगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो है फास्ट मोड एक्टिवेट कर सकते हो अपने mobile के अंदर, ओके। जिनके mobile में फास्ट मोड सेटिंग है वो भी, और जिनके mobile में नहीं है वो भी। तो आशा करता हूँ ये वीडियो दोस्तों आपको अच्छी लगी, कुछ नया सीखने को मिलेगा। वीडियो को लाइक करके जाना दोस्तों। तो ये था इस video में। तो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।